Hello dear all, our today's topic is pollution, which is lesson number 6 from your GK book. If आपको वीडियो पसंद आता है सो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि मेरा कोई भी न्यू वीडियो आएगा तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Okay, so let's start. Okay, so this is lesson number 6, pollution. Okay, क्या पढ़ना है हमें आज इस चैप्टर में? पॉल्यूशन। पॉल्यूशन का मीनिंग क्या होता है? प्रदूषण, है ना? गंदा करना, गंदगी फैलाना, ये सब क्या है? इन सबको ही तो पॉल्यूशन कहते हैं। यहाँ वहाँ कचरा फेंकना, है ना, साफ़ सफाई से नहीं रहना, गंदा गंदा करके रखना, घर पे भी साफ़ सफाई नहीं रखना और अपना जो एटमॉस्फेयर है वो गंदा हो जाना जिस वजह से, तो ये सब क्या है? ये सब पॉल्यूशन होता है, है ना। और पॉल्यूशन क्या होता है बेटा? कितने टाइप के होते हैं? एयर पॉल्यूशन भी होता है, है ना, लैंड पॉल्यूशन भी होता है और वाटर पॉल्यूशन होता है। ऐसा पॉल्यूशन जिससे पानी गंदा होता है तो वो कौन सा पॉल्यूशन हो जाएगा? वाटर पॉल्यूशन हो जाएगा। ऐसा पॉल्यूशन जिससे हमारी जो हवा है, जो हमारी एयर है, वो, वो गंदी होती है, उसमें वो अच्छी नहीं रह जाती, तो उससे क्या होता है? उससे हमारा होता है एयर पॉल्यूशन, है ना। लैंड पॉल्यूशन क्या होता है? जिससे हम अपना आसपास की चीज़ें हमारी गंदी गंदी होती हैं, लाइक हम घर के बगल में जस्ट कचरा किसी ने फेंक दिया, है ना, तो ज़मीन पे यहाँ वहाँ कुछ गंदगी पड़ी हुई है, कचरा वगैरह फैला हुआ है, तो ऐसे में क्या पॉल्यूशन हो जाता है? लैंड पॉल्यूशन हो जाता है। नॉइज़ पॉल्यूशन भी होता है, अगर कोई बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है, बहुत शोर कर रहा है, कोई हॉर्न बजा रहा है, बहुत तेज़ हॉर्न बजा रहा है, है ना, कभी-कभी होता है ना, अपन रास्ते में जा रहे हैं और कुछ लोगों के घर होते हैं, मेन रोड में होते हैं, अब लोग इतनी सारी हॉर्न की आवाज़ रहती है, इतनी सारा कोई कुछ बजा रहा है, कोई कुछ हॉर्न बजा, बजा रहा है, है ना, तो ये सब क्या है? इससे क्या होता है? अगर बहुत तेज़ म्यूज़िक सुन रहे हो जो कि शोर वाला है, अच्छा नहीं लग रहा है, उससे भी नॉइज़ पॉल्यूशन होता है, है ना। तो ये सब क्या है बेटा? ये सब है पॉल्यूशन ही है। अब इस चैप्टर में देखो हमको क्या करना है। Okay, so making air, air, water और land impure by human activities is called pollution, है ना। ऐसी एक्टिविटीज़ जो हवा को, पानी को, लैंड को क्या करती हैं? प्रदूषित करती हैं, गंदा करती हैं। किसके द्वारा? हमारे द्वारा, ह्यूमंस के द्वारा, है ना। अब प्रदूषण ह्यूमंस ही तो फैलाते हैं और हम ही तो रह रहे हैं यहाँ पे, है ना। तो हमारे से, हमसे ही गंदगी फैलती है सब, हम ही कचरा कहीं फेंक देते हैं या फिर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, गाड़ियों का यूज़ भी हम ही करते हैं, है ना। तो इससे क्या होता है? अगर जिन चीज़ों से हमारा आसपास का वातावरण, हमारा एटमॉस्फेयर, हवा, पानी, लैंड, ये सब क्या होता है? गंदा होता है, प्रदूषित होता है, तो क्या होता है? ये सब चीज़ें पॉल्यूशन के अंदर आती हैं, ठीक है। अब इस चैप्टर में हमें करना क्या है? Cross, cross out the, ओके, सो करना क्या है? Cross out the pictures in which people are making air, land और वाटर पॉल्यूटेड। ठीक है, हमें करना क्या है, आपको जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा क्लियरली कि यहाँ पे पिक्चर्स बनी हुई हैं, first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eighth and ninth. Okay, आपको आपके सामने क्या पिक्चर्स दिख रही हैं और इन पिक्चर्स में क्या है, कुछ पिक्चर ऐसी हैं जिनमें पॉल्यूशन हो रहा है और कुछ पिक्चर ऐसी हैं जिनमें पॉल्यूशन नहीं हो रहा है। तो हमें करना क्या है, उन पिक्चर्स को क्रॉस करना है जिसमें पॉल्यूशन हो रहा है। ठीक है ना, जिस पिक्चर में पॉल्यूशन हो रहा है उस पिक्चर को क्या करना है, क्रॉस कर देना है। ठीक है, तो बस इतना ही काम करना है। एकदम इजी चैप्टर है, तो ध्यान से देखो और ध्यान से सुनो। ठीक है, कि किस पिक्चर में कौन सा पॉल्यूशन हो रहा है, है ना, हमें पता तो चलना चाहिए, और किन पिक्चर में पॉल्यूशन नहीं हो रहा है। ठीक है, okay, so start with the first one. ये है फर्स्ट पिक्चर आपका, इसको आप ध्यान से देखो, मैं इसको जूम कर दे रही हूँ। अब आप ये बताओ, क्या इस पिक्चर में कोई पॉल्यूशन हो रहा है? मुझे तो नहीं दिख रहा है यार कि कोई पॉल्यूशन हो रहा होगा। इतने प्यारे प्यारे डक्स हैं, फिश हैं, साफ़ सुथरा सा पानी है, बढ़िया खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं ये लोग, है ना, बारिश हो रही है। तो मुझे तो इस पिक्चर में कोई पॉल्यूशन नज़र नहीं आ रहा है। तो इस पिक्चर में कोई पॉल्यूशन नहीं है। ठीक है, इसमें कोई भी पॉल्यूशन शो नहीं हो रहा है। तो इसको क्या कर दिया है मैंने, राइट टिक किया है ना, ऐसे टिक किया हुआ है, राइट वाला साइन लगाया हुआ है, क्योंकि इसमें कोई पॉल्यूशन नहीं हो रहा है। फर्स्ट पिक्चर हमारा ऐसा है जिसमें कोई भी पॉल्यूशन नहीं हो रहा है। ठीक है ना, तो इसको क्या कर दिया, राइट टिक। आप भी अपनी अपनी बुक्स में ऐसे टिक कर लेना, है ना, क्योंकि इसमें कोई पॉल्यूशन नहीं हो रहा है, तो उसमें मैंने राइट टिक किया। ओके, टिक कर दिया। Okay, now second, second picture को देखो अच्छे से। इस पिक्चर की बात कर रही हूँ मैं। इस पिक्चर में क्या कोई पॉल्यूशन हो रहा है? आपका आंसर होना चाहिए यस मैम, पॉल्यूशन हो रहा है इसमें, है ना। लैंड पॉल्यूशन हो रहा है ना, कैसे हो रहा है? देखो इतने प्यारे प्यारे बड़े बड़े से पेड़ लगे हैं और ये जो आदमी है कितने, मतलब क्या बोलना चाहिए, इसको ज़रा भी दया नहीं आ रही इतने प्यारे पेड़ों को काटते हुए। उसने देखो काट दिया, यहाँ पे देखो ये वाले पेड़ काट दिए उसने, अब इसको भी काट रहा है। तो क्या है, पेड़ काट दोगे शुद्ध हवा नहीं मिलेगी, है ना, लैंड पॉल्यूशन अलग होगा, अच्छी हवा नहीं मिलेगी, एयर पॉल्यूशन अलग होगा। ठीक है ना, तो ये क्या कर रहा है, ये सब काट रहा है, तो इससे लैंड पॉल्यूशन हो रहा है ना, अच्छे प्यारे प्यारे पेड़ लगे देखो ये काट रहा है, तो यहाँ पे पॉल्यूशन हो रहा है। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया है, यहाँ पे मैंने क्रॉस कर दिया है, जैसे कि आपको ये दिख रहा होगा। ओके, चलो थर्ड में आ जाते हैं। ये हम आ गए थर्ड में। ठीक है, ओके नाउ आप आ जाओ ये थर्ड पिक्चर में। ठीक है, इसमें भी देखो यहाँ पे क्या है, इतने सारे एनिमल हैं यहाँ पे, कौन है? देखो काऊ भी है, ठीक है, और ये देखो डॉग भी है, ये भी डॉग टाइप का ही लग रहा है मुझे, है ना। तो यहाँ पे क्या है, बहुत सारे एनिमल इकट्ठे हैं, पता नहीं क्या कुछ गंदा सा खा पी रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं और गंदा भी कर रहे हैं, ठीक है। तो एक तरीके से क्या कर रहे हैं, ये भी पॉल्यूशन ही फैला रहे हैं, इकट्ठे सब साथ में हैं और इनने से कुछ सामान वामान कुछ इनने गंदा कर दिया है, है ना। देखो यहाँ पे लगता है कुछ गिरा दिया है, ठीक है। तो ये क्या है, ये भी एक तरीके से ना पॉल्यूशन ही कर रहे हैं। अब इतने सारे एनिमल साथ में रहेंगे, है ना, तो वो तो जानवर तो जानवर ही है यार, जानवर को क्या पता कि हमें कहाँ पर क्या करना है, तो वो कहीं पर कुछ भी करेंगे, है ना, गंदा करेंगे, सामान गिरा देंगे आपका, कुछ भी करेंगे, वहाँ पे चीज़ों को फैला देंगे। अगर उनको कुछ खाने को दो तो क्या होता है, अपन नहीं, आपके घर में कभी गाय आती होगी, अगर आपने उसके सामने कुछ रख दिया है तो गंदा कर करके खाएगी, फैला फैला के खाएगी, है ना। तो ऐसा क्या है, वो लोग भी यहाँ पर ऐसा ही कुछ कर रहे हैं कि उनको लगता है कुछ खाने को मिल गया है और क्या झपट के और सब गिरा के गंदा वंदा करके ये लोग खा रहे हैं। तो क्या कर रहे हैं, एक तरीके से पॉल्यूशन ही फैला रहे हैं, है ना, गंदा ही तो हो रहा है। तो ये भी क्या है, पॉल्यूशन इस पिक्चर में शो हो रहा है, तो उसको मैंने क्रॉस कर दिया, ठीक है। चलो फोर्थ में आ जाते हैं। ये है हमारा फोर्थ पिक्चर। ये देखा आपको फोर्थ पिक्चर। इस पिक्चर में देखो, मुझे तो यार यहाँ पे कोई पॉल्यूशन समझ में नहीं आ रहा है। बढ़िया प्यारे से फ्लावर लगे हुए हैं, अच्छा सुंदर सा पेड़ लगे हुए हैं, है ना, बर्ड्स उड़ रही हैं, फ्लाइज हैं, है ना। तो इस पिक्चर में कोई पॉल्यूशन नहीं हो रहा है किसी भी तरह का। तो ये पिक्चर क्या है, इसमें कोई पॉल्यूशन नहीं हो रहा है, इस वजह से इसमें क्या है, इसमें मैंने ऐसे टिक किया हुआ है, है ना, राइट का निशान यहाँ पे मैंने लगाया हुआ है। ओके, चलो अब आ जाते हैं फिफ्थ में। ये आपको फिफ्थ इमेज दिख रही है। देखो यहाँ इतना ज़्यादा साउंड हो रहा है, बेचारे बच्चे के लगता है कान के पर्दे ही फट जाएंगे, परेशान हो रहा है वो, है ना। तो ये क्या है, यहाँ पे भी इस पिक्चर में पॉल्यूशन शो हो रहा है। यहाँ पे कौन सा पॉल्यूशन हो रहा है, नॉइज़ पॉल्यूशन हो रहा है, ध्वनि प्रदूषण, नॉइज़ पॉल्यूशन मतलब शोर हो रहा है, उस बच्चे को सहन नहीं हो रहा है, उसको इरिटेट हो रहा है, इससे उसका सिर भी दुख सकता है, कानों में दर्द हो सकता है, ठीक है, और वो, वो बहुत इरिटेट हो सकता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर नॉइज़ पॉल्यूशन हो रहा है, इस पिक्चर में साफ-साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, हमें बहुत ज़्यादा वॉल्यूम में ना कोई चीज़ नहीं सुननी चाहिए, वो नॉइज़ पॉल्यूशन की कैटेगरी में आ जाता है। अगर वो हमारे कानों को, देखो जो भी सिंपल सी बात है, जो आवाज़ आपके कानों को अच्छी नहीं लग रही है, जो आप, जो आवाज़ आपके कानों में आके चुभ रही है, तो उससे क्या होगा, उस वो एक तरीके का नॉइज़ पॉल्यूशन कहलाएगा, जो आपको पसंद नहीं आ रहा है, जो सुनने में आपको अच्छा नहीं लग रहा है, जिसकी आवाज़ आपको पसंद नहीं आ रही है, शोर हो रहा है, तो शोर ही क्या होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन। तो यहाँ बेचारे लड़के को लगता है शोर हो रहा है, उसका कान देखो, कान के पर्दे फटे जा रहे हैं, तो परेशान हो रहा है। तो यहाँ पर क्या है, ये नॉइज़ पॉल्यूशन है, इस पिक्चर में पॉल्यूशन शो हो रहा है, तो मैंने इसको क्या कर दिया, क्रॉस कर दिया। ओके, चलो सिक्स में आ जाते हैं। यहाँ पे देखो ये, ये कुछ क्या है, एक एक व्हीकल है, ये क्या इसमें कुछ सामान रखा हुआ है, ठीक है, और ये क्या ये रोड में चल रहा है, है ना, ये ट्रक टाइप का लग रहा है और ये आगे बढ़ता जा रहा है। पैसे पीछे देखो यहाँ पे धुआँ निकलता जा रहा है, ये देखो धुएँ ना कितना ज़्यादा यहाँ पे धुआँ निकल रहा है पूरे में, इतना सारा सारा। तो यहाँ पे कौन सा पॉल्यूशन हो रहा है? एयर पॉल्यूशन हो रहा है ना, इतना गंदा सा धुआँ निकल रहा है, है ना। कहाँ जाएगा ये? हमारी जो अच्छी प्यारी सी हवा है, एयर है, उसमें चला जाएगा। फिर क्या है, हवा को गंदा करेगा, फिर हम सांस लेंगे तो इससे फिर बीमारियाँ होती हैं, है ना। तो क्या है, एक तरीके से हवा को प्रदूषित कर रहा है, एयर को पॉल्यूट पॉल्यूटेड कर रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा हमारा एयर पॉल्यूशन, ठीक है। तो नंबर सिक्स में पॉल्यूशन शो हो रहा है, मैंने यहाँ पे क्रॉस किया हुआ है। ओके, चलो नेक्स्ट में आ जाते हैं नंबर सेवन। ये है सेवन। इस पिक्चर में भी साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये कारखाने टाइप का है, इंडस्ट्रीज़ है ना, होती है ना कारखाने, वहाँ से देखो ये तो धुआँ निकल रहा है, प्लस यहाँ का एक गंदा पानी कहाँ जा रहा है, नदी में जा रहा है, ठीक है। जैसे कि ये जगह है, कारखाना है, यहाँ से देखो पाइपलाइन ये कहाँ जा रही, सीधा नदी में जा रही। तो कारखानों से बेटा बहुत गंदा गंदा पानी निकलता है ना, वहाँ पे पता नहीं क्या क्या यूज़ होता है। फिर उसका गंदा पानी अगर हमारी नदियों में मिल जाएगा, वही पानी हमारे घर में आता है, अगर हम उस पानी को पिएंगे तो हमारी हेल्थ ख़राब हो जाएगी ना। कभी कभी नहीं होता कितना गंदा पानी आता है, उसको हम पी लेते हैं, हमारी हेल्थ नहीं ख़राब हो जाती है, बीमार होने लगते लोगों को प्रॉब्लम होने लगती है, है ना। तो क्या है, यहाँ पे कौन सा पॉल्यूशन हो रहा है, वाटर पॉल्यूशन हो रहा है। तो यहाँ पे पानी क्या है, गंदा पानी अगर नदी के पानी में आके मिलेगा तो जो नदी का पानी है वो गंदा होगा, तो हमारा जो वाटर है तो ये क्या है, वाटर पॉल्यूशन हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे हो रहा है वाटर पॉल्यूशन, तो मैंने यहाँ पे कर दिया क्रॉस। ओके, चलो नेक्स्ट में आ जाते हैं एट्थ। ये है एट्थ। ओके, यहाँ पे क्यूट सा बच्चा है आप लोग के जैसा, ये क्या कर रहा है, ये प्लांट लगा रहा है, इतना प्यारा सा है ना, प्लांट लगा रहा है, ठीक है। तो ये कोई भी पॉल्यूशन नहीं फैला रहा है यहाँ पर, क्या कर रहा है, तो ये तो अच्छा काम कर रहा है, प्लांट लगा रहा है, है ना। तो ये क्या है, यहाँ पे कोई भी पॉल्यूशन नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे क्या है, राइट का साइन लगा हुआ है। ओके, चलो नाइन्थ में आ जाते हैं। देखो ये है नाइन्थ, और यहाँ भी क्या है, पॉल्यूशन हो रहा है। यहाँ पे इतना प्यारा सा डब्बा रखा हुआ है डस्टबिन का, और वो खुद भी कह रहा है यूज़ मी, खुद भी कह रहा है भाई मुझे यूज़ करो। बट कुछ लोग इतने ज़्यादा अजीब होते हैं, उनको ये लगता है या तो उनको पढ़ते नहीं आता या देखकर भी इग्नोर कर देते हैं। क्या करते हैं, डस्टबिन के बगल में ही कचरा फेंक देते हैं। यहाँ देखो डस्टबिन ये बना हुआ है, बट कुछ लोगों ने क्या ये अगल बगल कचरा फेंका हुआ है। तो क्या है ये, प्रदूषण ही तो है, गंदा ही तो कर रहे हैं। जब डस्टबिन बना है भाई तो डस्टबिन में डालो, उसके अगल बगल में क्यों डाल रहे हो, है ना। डस्टबिन क्यों बना होता है कि जो भी गंदा कचरा है हम डस्टबिन में फेंकें, उसके आजू बाजू ना फेंकें, है ना।
तो क्या लोग क्या भी करते हैं, डस्टबिन के बगल में ही फेंक रहे हैं, उनको इतना भी नहीं हो रहा कि हम इसके अंदर फेंक दें। इससे क्या होता है, ये बाहर कचरा पड़ा हुआ है, सड़ जाता है, स्मेल करता है गंदा गंदा सा, है ना, इससे बीमारी, उसमें मक्खी मच्छर सब हो जाएंगे, फिर क्या है, फिर बीमारियां होती हैं, है ना। तो ये क्या है, ये भी पॉल्यूशन ही शो कर रही है आपकी जो नाइन्थ इमेज है, तो मैंने इसमें क्रॉस किया हुआ है। ओके, ठीक है। अब देखो यहाँ do you know में क्या लिखा हुआ है, plants purify the air, we should plant as many tree as we can to purify the environment. देखो प्लांट्स क्या होते हैं, प्लांट्स जो होते हैं, जो ट्रीज़ वगैरह होते हैं, हमारी एयर को क्या प्योरीफाई करते हैं, साफ़ सुथरा रखते हैं हमारी एयर को, है ना। क्योंकि इसलिए क्या करना चाहिए, जितने होना चाहिए हमें प्लांट्स लगाने चाहिए और जितना हो उनको काटना नहीं चाहिए, ठीक है। उनको काटने से बचना चाहिए, उनको काटना वाटना नहीं चाहिए और प्लांट जितने हो सके हमें प्लांट्स लगाने चाहिए। ये क्या करते हैं, हवा को प्योरीफाई करते हैं और हमारे एनवायरनमेंट को अच्छा प्योरीफाई बना के रखते हैं, अच्छा साफ़ सुथरा बना के रखते हैं, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर आपका lesson number 6 pollution complete हो जाता है। I really hope कि हमने बहुत अच्छे से समझा आज कि पॉल्यूशन क्या होता है और कैसे कैसे हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, है ना। और हमारे आसपास की चीज़ें ख़राब होंगी बेटा तो हमारी हेल्थ पर सीधा असर होता है इस चीज़ का, ठीक है। तो पॉल्यूशन जितना हो सके हमें खुद भी गंदगी नहीं करना चाहिए और अगर कोई गंदा कर रहा है, कोई आपके आंखों के सामने गंदगी फैला रहा है तो आप उसको मना करो कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ पर हमारा हो जाता है चैप्टर फिनिश। अब हम मिलते हैं न्यू चैप्टर में, न्यू वीडियो में, न्यू टॉपिक के साथ। Okay, bye bye, take care, thank you so much.